हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Technicalanimallovers में। दोस्तों, आज मैं tiger barb fish को कवर करूंगा और इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा एक्सपीरियंस भी रहा इस फिश के साथ, उसको भी इस वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करूंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर और लाइक कीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको आप ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ओरिजिन की बात कर लेते हैं तो साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाने वाली फ्रेश वाटर की मछली है। अगर पर्टिकुलर कंट्री की बात की जाए तो थाईलैंड, मलेशिया, इंडोनेशिया, इसमें इसकी ओरिजिन मानी जाती है। इसके अलावा ये साउथ अफ्रीका के कुछ एरिया में पाई जाती है। दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के लिए स्टैंडर्ड aquarium साइज़ कितनी होनी चाहिए। तो डिपेंड करता है इनकी क्वांटिटी के ऊपर। अगर इनकी क्वांटिटी ज़्यादा है, इनको आप कम्युनिटी टैंक में रख रहे हैं, उस केस में आप तीन फीट के aquarium में रख सकते हैं। अगर इन्हीं की वेराइटी में कम मछलियाँ आप रख रहे हैं तो आप दो फीट से लेकर ढाई फीट के aquarium में ईजिली मेंटेन कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के tank mates कौन कौन सी मछलियाँ हो सकती हैं। तो आप बाब फैमिली से ही बिलोंग करने वाली सभी फिशेस को इनके साथ रख सकते हैं, जैसे एल्बिनो बाब हो गई, टेम्फाइल बाब हो गई, रोज़ी बाब हो गई, ये ईजिली इनके साथ रह जाते हैं। अगर अदर फिशेस की बात की जाए तो planted aquarium में यूज़ होने वाली लगभग सभी मछलियाँ इनके साथ रह जाती हैं, सिवाय गप्पी फ़िश को छोड़ के। गप्पी फ़िश के छोड़ने का रीज़न ये है कि उनके फिन काफ़ी बड़े होते हैं, ये उन पर निप करने लगती है, पिंच करने लगते हैं, जिससे गप्पी फ़िश की डेथ हो जाती है। दोस्तों, आप रेड आई टेट्रा रख सकते हैं, नियॉन टेट्रा को रख सकते हैं, इसके अलावा मॉली फिशेस को भी रख सकते हैं, जेब्रा फ़िश को रख सकते हैं, ये सब इनके साथ ईजिली रह जाती हैं। वहीं बात की जाए गोल्ड रह सकती नहीं रह, रह सकती, तो बहुत सारे लोगों ने प्रैक्टिकल किया हुआ, एक्सपेरिमेंट किया हुआ है कि मछलियाँ रहती हैं नहीं रहती। दोस्तों, बिल्कुल नहीं रहती, ये उनके फिन वगैरह में काफ़ी तेज़ से निप करती हैं, धीरे धीरे उनके फिन फटने लगते हैं और उसी में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, मछलियाँ मरने लगती हैं। दोस्तों, कभी एक गलती आप ज़रूर करते होंगे तो उसको बिल्कुल आप ना करें। कभी भी आप बेट्टा फ़िश के साथ इन मछलियों को ना रखें, क्योंकि बेट्टा फ़िश का ये फिन काफ़ी बड़े होते हैं और ये मछलियाँ जैसे ही उनके बड़े फिन देखती हैं उस पर पिंच करने लगती हैं, इसलिए आप बेट्टा फ़िश के साथ इन फिशेस को अवॉइड कीजिएगा। बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किया होता है कि आप parrot fish या सिकलेट फैमिली से बिलोंग करने वाली मछलियाँ इनके साथ रह जाती हैं या नहीं रह जाती। तो दोस्तों, मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जब उनकी साइज़ काफ़ी छोटी होती है, उनकी साइज़ बेबी साइज़ होती है, उस केस में इन फिशेस का साथ वो रह जाती हैं, लेकिन जैसे उनकी साइज़ बड़ी होने लगती है तो इन पर अटैक करने लगती है और इनको खा जाती हैं। इसलिए आप बड़ी सिसिल्ड के साथ इन मछलियों को कभी ना रखें। दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के aquarium का पीएच लेवल कितना होना चाहिए। तो आप सिक्स से सेवन के बीच में मेंटेन कर सकते हैं। इस पीएच लेवल पर ये मछली काफ़ी अच्छी रहती हैं, काफ़ी एक्टिव रहती हैं और इनके बॉडी का पैटर्न भी काफ़ी अच्छा लगता है। अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के aquarium का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। तो आप तेईस डिग्री से लेकर अट्ठाईस डिग्री के बीच में टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। इस टेम्परेचर मछलियाँ काफ़ी अच्छी रहती हैं और इनमें फंगल इन्फेक्शन वगैरह भी नहीं होता है। दोस्तों, अगर मैं तेईस डिग्री से लेकर अट्ठाईस डिग्री टेम्परेचर की बात करता हूँ तो उसमें आप प्लस टू प्लस वन ऐसे घटा या बढ़ा सकते हैं। अगर एक आध दो डिग्री टेम्परेचर ऊपर नीचे भी हो जाता है तो इन मछलियों में कोई ख़ास असर नहीं होता, ये काफ़ी, क्योंकि ये मछलियाँ काफ़ी हार्ड होती हैं।
दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के aquarium की वाटर क्वालिटी कैसी होनी चाहिए। तो आप नॉर्मल वाटर में भी रख सकते हैं, मछलियाँ काफ़ी हार्ड होती हैं, इसलिए जो वाटर की क्वालिटी होती है इनके लिए ज़्यादा मैटर नहीं करती है। हाँ, ज़्यादा उसमें अमोनिया ना बढ़ा हो या ज़्यादा गंदगी हो तो उस केस में मछलियाँ मरने लगती हैं। आप नॉर्मल फिल्टर का यूज़ करके इन मछलियों को रख सकते हैं। अगर कम मछलियाँ आप रख रहे हैं तो आप पावर हेड फिल्टर का यूज़ करके ईजिली रख सकते हैं। हाँ, अगर आप कम्युनिटी टैंक में रख रहे हैं उस केस में आप सब फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, हैंग ऑन फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, कैनिस्टर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। इससे काफ़ी अच्छे फिल्टर माने जाते हैं। अगर मीडिया की बात की जाए तो आप सेरेमिक रिंग का यूज़ कर सकते हैं, कार्बन का यूज़ कर सकते हैं, जो बायोलॉजिकल फिल्टर वगैरह होते हैं उनका भी आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के aquarium की लाइटिंग कंडीशन कैसी होनी चाहिए। तो अगर आप planted aquarium में इन फिशेस को रख रहे हैं तो उस केस में आप पाँच से छः घंटे aquarium की लाइट ज़रूर ऑन रखें। अगर नॉर्मल aquarium में इन फिशेस को आप रख रहे हैं तो उस केस में आप तीन से चार घंटे लाइट ऑन रखें। इससे मछलियाँ काफ़ी एक्टिव रहती हैं और इनके जो लाइफ का एक साइकिल होता है वो चलता रहता है। दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस के लिए सबसे बेस्ट फूड कौन से माने जाते हैं। तो ये मछलियाँ ओमनीवोरस फिशेस होती हैं। ये नॉन वेज फूड और वेज फूड दोनों तरह के फूड को लेती हैं। अगर वेज फूड की बात की जाए तो टेट्राबिट, ऑप्टिमम और हिकारी वगैरह के जो पैलेट फूड मिलते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं और मैक्सिमम लोग इन्हीं फूड का यूज़ करते हैं। अगर नॉन वेज की बात की जाए तो बहुत सारे लोग श्रिम्प को कट करके इन फिशेस को देते हैं और ब्लड वॉर्म्स वगैरह हो गए उनको भी इनको फीड कराते हैं। अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस में कौन कौन सी डिसीज़ होती हैं, उनका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है फंगल इन्फेक्शन की, उस केस में आप aquarium का thirty to forty percent water ज़रूर चेंज कर दें। इसके बाद नया वाटर ऐड करते समय आप रॉक सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं या aquarium सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं। इससे मछलियों में फंगल इन्फेक्शन काफ़ी कम हो जाता है। अगर वहीं दूसरे तरीके की बात की जाए तो आप एंटी फंगल लिक्विड का यूज़ कर सकते हैं और अपने aquarium में ट्वेंटी एट डिग्री सेट करके हीटर लगा दें। इससे मछलियों में फंगल इन्फेक्शन काफ़ी कम हो जाते हैं। अगर आपको देसी तरीके से फंगल इन्फेक्शन कम करना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, इसमें मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है। दोस्तों, अगर दूसरी बीमारी की बात की जाए तो इन मछलियों में कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाती है। ये मछलियाँ ओवर ईट करने लगती हैं, इससे ये मछलियाँ उल्टा होकर तैरने लगती हैं और मछलियाँ जल्दी ही मर जाती हैं। उस केस में आप अपनी मछलियों को फीड कम कराएं। अगर आप दो बार या तीन बार फीड करा रहे हैं तो आप एक बार फीड कराएं या कि एक दिन गैप करके ऐसा फीड करें जब तक मछलियाँ आपकी ठीक ना हो जाए। इसके अलावा आप दो से तीन महीने पर अपनी मछलियों को डिवॉर्मिंग ज़रूर कराएं। डिवॉर्मिंग से होता क्या है कि जो इंटरनल पैरासाइट होते हैं वो बाहर आ जाते हैं और आपकी मछलियाँ काफ़ी हेल्दी रहती हैं। दोस्तों, अगर डिवॉर्मिंग पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में डिवॉर्मिंग को कवर करूँगा। दोस्तों, अब बात कर लेता हूँ कि इन फिशेस का प्राइस क्या है मार्केट में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, मैं इंटरनल स्टेट की बात कर रहा हूँ, जैसे एम पी, यू पी, छत्तीसगढ़, बिहार, इनमें ये थर्टी रुपये या फोर्टी रुपये पेयर मिल जाती हैं। अगर आउटर स्टेट की बात की जाए जो ओशियन से सटे हुए होते हैं, इसमें टेन रुपी, फिफ्टीन रुपीज़ इनमें ईज़िली मिल जाती हैं।
दोस्तों, इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर और लाइक कीजिएगा और आपके फ्रेंड सर्कल में जितने aquarium हॉबिस्ट हैं उन तक मेरा वीडियो ज़रूर से ज़रूर पहुंचाइएगा। तब तक के लिए चलता हूं, धन्यवाद।